नमस्कार स्वागत आपका निउसल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी कहते हैं पुराने जमाने में राजा महराजा कई शादियां करते थे और आम लोग भी 2-3 शादियां तो कर ही लेते हैं लेकिन जैसे जैसे वक्त बदल रहा है लोगों की मालसिक्ता हर चीज को लेकर बदलती जा रही है फिर चाहे वो शादी हो या फिर कोई और चीज और इस महंगाई के जमाने में इनसान आज एक शादी करकर जिंदगी गुजार ले वही एक बड़ी बात है लेकिन शोशल मीडिया पर एक बज़र्ग का वीडियो वारल हो रहा है उसकी कहाने सुनकर आप हैरान हो जाएंगे देखिए गे रिपोर्ट इन दिनों एक वीडियो काफी वारल हो रहा है हाला कि ये वीडियो किसका है, किसने बनाया और कहां का है इस बात की कोई जानकारी नहीं है लेकिन वीडियो में एक बुज़र्ग शादी करता हुआ नजर आ रहा है और कहा तो ये भी जा रहा है कि वीडियो में शादी कर रहा शक्स पहली दूसरी नहीं बलकि 37 बार शादी कर रहा है इस वीडियो को देख कर हर कोई हैरान है बता दें शादी के दौरान शक्स के 126 पोते पोतियां और 29 पत्नियां भी शामिल हुई थी वीडियो में देखा जा सकता है कि कैसे इस शक्स का पूरा परिवार बढ़ चड़ कर उसकी शादी समारों में हिस्सा ले रहा है इस दोरान उसकी सब पत्नियां उसके सामने खड़ी हुई है वहीं जहां एक तरफ वीडियो के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल सकी दूसरी तरफ वीडियो में दावा किया गया है कि उन्होंने पहले 36 बार शादी की थी और उनका एक बड़ा परिवार है नई दुलन समेत अब 29 पत्नियां, 35 बच्चे और 126 पोते-पोतियां साथ रहते हैं हाला कि इस वीडियो को IPS ओफिसर रूपेन शर्मा ने ट्विटर पर शेयर किया है जहां उन्होंने लिखा कि ब्रेवेस्ट मैं 28 पत्नियों, 35 बच्चे और 126 पोते-पोतियों के सामने 37 वी शादी की वैसे आज कल अभी भी नेता फिल्मी सितारे कई शादियां कर लेते हैं, लेकिन 37 शादी तो आज तक शायद किसी नहीं नहीं की होंगी इससे पहले ताइवान में एक अजीवो गरी मामला सामने आया था, जहां पर एक श्रक्स ने एक महिला से चार बार शादी की थी इसके अलावा 37 दिन में उसने उसे तीन बार तलाग पी दिया था, हाला कि उसने ये साफ कर दिया था कि ऑफिस से चुटी चाहिए थी जिस वचा से उसको ये ट्रामा करना पड़ा, ताइवान में शादी के लिए चुटी ज़रूर देने का नियम है हाला कि इस वीडियो को देखकर अब लोग हैरान होने के साथ साथ हस भी रहे हैं, लेकिन कुछ यूजर्स ने ऐसे काम की आलोशना भी की है, जबकि ये कुछ यूजर्स ये भी कह रहे हैं कि क्या 21 सेंचुरी में ऐसा संभव है फिलाल के लिए इतना ही आप देखते रहें नियूस वोल इंडिया